यार देखो अकाउंट ओपन करने का काम आपका सिर्फ पांच मिनट का है, वो कोई बालक भी कर लेगा। लेकिन उस अकाउंट को ओपन करने के बाद हमको उसमें कौन कौन सी लिमिटेशंस मिलती हैं और कौन कौन से इसमें बेनिफिट मिलते हैं, एक बार मैं आपको क्लियर कर देता हूं। उसके बाद हम इस अकाउंट को ओपन करने का पूरा प्रोसेस देखने वाले हैं। अब देखो भाई, सबसे पहले तो एक बार मैं आपको लिस्ट यहाँ पे दिखा देता हूँ। एयू बैंक का डिजिटल सेविंग अकाउंट, जिसमें कि आपको जीरो पैसा मेंटेन करके रखना होता है, आपको यही वाला अकाउंट ओपन करना है। आप भाई गलती मत कर देना। यहाँ पे आप देख सकते हो एयू बैंक का रॉयल सेविंग अकाउंट, एयू बैंक का रॉयल वर्ल्ड सेविंग अकाउंट। इनके अंदर भाई इनिशियल फंडिंग देखो एक लाख रुपए, पांच लाख रुपए, पच्चीस हजार रुपए। देखो मान के चलते हैं मैं भूला भटका गया और मैंने यहाँ पे मान लेते हैं दस हजार मेंटेन वाला अकाउंट ओपन कर लिया। भाई मेरे माइंड में क्या चल रहा है कि मेरा तो zero balance account है, अब अगर मैं उसके अंदर पैसा मेंटेन करके नहीं रखूंगा ना तो वहां पे मेरे चार्जेस कटने स्टार्ट हो जाएंगे। तो भाई माइंड में हमेशा याद रखना, आपको हमेशा एयू बैंक का डिजिटल सेविंग अकाउंट ओपन करना है। लेकिन भाई अकाउंट ओपन करने से पहले एक बार मैं आपको इस अकाउंट के लिमिटेशन भी क्लियर कर देता हूं। अब देखो पहले कंफ्यूजन मैं क्लियर करता हूं। ये लोग ना अपनी एड के अंदर 7.25% का इंटरेस्ट रेट आपको बताते रहते हैं। अब देखो है तो ये बिल्कुल सही, लेकिन आप थोड़ा सा सोचना, मैं यहाँ पे क्लियर करता हूं। अगर आप अपने अकाउंट के अंदर एक लाख से कम रुपए मेंटेन करके रखते हो तो वहां पे आपको साढ़े तीन परसेंट का मिलेगा। एक लाख से दस लाख के बीच में तो पांच परसेंट, दस लाख से एक करोड़ के बीच में तो भी सात परसेंट, और एक करोड़ से लेके पांच करोड़ के बीच में तब जाके वहां पे आपको 7.25% का इंटरेस्ट रेट दिया जाएगा, और पांच करोड़ से अबव है तो वहां पे आपको सात परसेंट का मिलेगा। अब देखो भाई यहाँ पे जो आपका बेसिक इंटरेस्ट रेट है ना, जो कि हमारा साढ़े तीन परसेंट का है, वो भी भाई बहुत ज्यादा है, क्योंकि अदर सेविंग अकाउंट के अंदर ये भी नहीं मिलता आपको। अब देखो सबसे पहली चीज तो इंटरेस्ट रेट के पीछे भागना भाई अब छोड़ दो। बहुत लोग इंटरेस्ट रेट के पीछे भाग के बेनिफिट को नहीं देखते, जबकि उनको सबसे पहले इस अकाउंट के बेनिफिट को देखना चाहिए, क्योंकि भाई लॉजिकली देखा जाए तो हम अपना zero balance account open कर रहे हैं और ऑब्वियस बात है हम इसमें कोई भी पैसा मेंटेन नहीं करने वाले, तो बेनिफिट पे ध्यान देना। अभी एक बार मैं आपको इसके बेनिफिट भी क्लियर कर देता हूं। देखो भाई सबसे पहले तो इस अकाउंट का जो डेबिट कार्ड मिलता है ना, वो एक प्लेटिनम लेवल का डेबिट कार्ड मिलता है। और भाई यकीन मानोगे, एक आपको प्लेटिनम लेवल का डेबिट कार्ड सिर्फ और सिर्फ एक सौ सतहत्तर रुपए के अंदर मिल जाता है। यानी कि आपको हर साल डेढ़ सौ प्लस जीएसटी के चार्जेस देने पड़ते हैं। और भाई मैं हर वीडियो के अंदर बोलता हूं कि कोटक महिंद्रा बैंक एक दी बेस्ट अकाउंट है, इस अकाउंट के अंदर कोई भी कमी नहीं है, लेकिन इसका भी डेबिट कार्ड आपको two double nine plus GST के साथ मिलता है। यहां पे आप देख सकते हो कोटक बैंक आपको क्लासिक वेरिएंट का डेबिट कार्ड ऑफर करता है, लेकिन एयू बैंक आपको प्लेटिनम वेरिएंट का डेबिट कार्ड ऑफर करता है। और भाई यकीन मानो इस डेबिट कार्ड के बेनिफिट ना एक क्रेडिट कार्ड को भी टक्कर दे सकते हैं। इसमें आपको एयर एक्सीडेंटल कवर पांच लाख रुपए का मिल जाता है। अगर आप हवाई जहाज में यात्रा वगैरह कर रहे हो तो वहां पे आपको इंश्योरेंस मिल जाएगा। उसके बाद आपका पर्सनल एक्सीडेंटल कवर दो लाख रुपए का मिल जाता है, अगर आप कहीं पे एक्सीडेंट वगैरह कर जाते हो तो उसमें आपके काम आएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, आपको इस डेबिट कार्ड के अंदर ना एयरपोर्ट के आठ लॉन्च एक्सेस मिल जाएंगे हर साल। भाई देखो ये जो ऑफर है ना, आपको ये क्रेडिट कार्ड के अंदर देखने को मिलता है, जिसमें कि आपको 500 प्लस जीएसटी के चार्जेस देने पड़ते हैं। लेकिन भाई एक बार आप सोच के देखो, एक ऐसा अकाउंट जिसमें कि आपको zero balance मेंटेन करना है और इसका जो डेबिट कार्ड है आपको सिर्फ एक सत्तर रुपए में मिल रहा है और ये फैसिलिटी उसके अंदर मिल रही है। तो भाई इससे बढ़िया क्या ही हो सकता है। और अगर मैं बात करूं इसके डेबिट कार्ड के लिमिट की, तो भाई देखो यहाँ पे अगर आप एयू बैंक का एटीएम मशीन यूज करते हो पैसे निकालने के लिए, तो आप इस डेबिट कार्ड से अनलिमिटेड पैसे विड्रॉ कर सकते हो, चाहे वो आपकी नॉन फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन हो, चाहे वो आपकी फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन हो। लेकिन मान के चलते हैं अगर वो एटीएम किसी दूसरे बैंक अकाउंट का है ना, तो यहां पे आपको एक महीने के अंदर पांच ट्रांजेक्शन फ्री देखने को मिलती है और पांच ट्रांजेक्शन के बाद बाय चांस अगर आपने छठी ट्रांजेक्शन करी तो वहां पे आपको बीस रुपए पर ट्रांजेक्शन का चार्ज देना पड़ेगा। तो भाई इस चीज को भी आप ध्यान में रखना। और इस अकाउंट के अंदर एक डिपॉजिट लिमिट भी है, वो भी मैं आपको बता देता हूं। देखो मान के चलते हैं अगर आप अपने नियर बाई ब्रांच के अंदर जाके पैसे डिपॉजिट करवाना चाहते हो, तो भाई देखो दूसरे बैंक के अंदर होता है ना, अगर आप होम ब्रांच या फिर नॉन होम ब्रांच में जाते हो तो वहां पे अमाउंट जो है ऊपर नीचे रहता है। लेकिन यहाँ पे आप किसी भी ब्रांच के अंदर चले जाओ, आप यहाँ पे मैक्सिमम दो लाख रुपए तक डिपॉजिट करवा सकते हो। जो यहाँ पे आपका एक लाख रुपए वो आपका फ्री रहता है, लेकिन एक लाख से ऊपर वाले अमाउंट पे आपको हर हजार रुपए पे चार रुपए का चार्ज देना पड़ेगा। यानी कि अगर आप दो लाख रुपए डिपॉजिट करवाते हो तो वहां पे आपको चार सौ रुपए चार्जेस देने पड़ेंगे, क्योंकि आपका एक लाख फ्री था और सिर्फ एक लाख रुपए पे एक हजार रुपए के हिसाब से आपको चार रुपए चार्जेस देने पड़ेंगे। तो ये थोड़ी बहुत लिमिटेशंस है अगर आप zero balance account open करवा रहे हो तो। और इसके साथ साथ अगर आप ऑनलाइन पेमेंट करते हो तो यहाँ पे आपको यूपीआई, एनईएफटी, आरटीजीएस, आईएमपीएस ये जितनी भी फैसिलिटी है आपको सारी फ्री देखने को मिलती है। और उसके साथ साथ इस अकाउंट के अंदर आप चाहो तो पासबुक ब्रांच से जाके ले सकते हो, आपको घर पे नहीं मिलेगा, लेकिन चेकबुक और डेबिट कार्ड आपको घर बैठे बैठे यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पे आपको 25 पेज की चेकबुक बिल्कुल फ्री में दी जाती है और डेबिट कार्ड भी अकाउंट ओपन करने के सात दिन के बाद आपको वेलकम किट के अंदर मिल जाएगा। तो भाई चलो एक बार मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे आप अपना zero balance account घर बैठे बैठे ओपन कर सकते हो। दोस्तों अकाउंट ओपनिंग का लिंक मैंने आपको डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे रखा है, उस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाओगे। और यहाँ पे आपको थ्री लाइन पे क्लिक करने के बाद पर्सनल वाले पे जाना है। पर्सनल पे जाने के बाद अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपके पास अकाउंट का सेक्शन आ रहा है, आपको इसी पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपके पास सेविंग अकाउंट और सैलरी अकाउंट दोनों के ऑप्शन आ रहे हैं, तो सिंपली आपको सेविंग अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपके पास बहुत सारे ऐसे सेविंग अकाउंट आ जाएंगे जिन्हें कि आप ऑनलाइन ओपन कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे आपको ऊपर में ही एक AU digital saving account का ऑप्शन मिल जाएगा, जिसमें कि आपको एवरेज मंथली बैलेंस जीरो है और यहाँ पे इंटरेस्ट वगैरह भी आप देख सकते हो। तो वही सिंपली अब यहाँ पे आपको ओपन अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब आप यहाँ पे देख सकते हो ये वही पेज है जहां से आप एयू बैंक का zero balance account open कर सकते हो। अब देखो भाई इनके अकाउंट में चेंजेस के कारण आप कोई गलत अकाउंट ना चूज कर लो, इसलिए मैं zero balance account का लिंक आपको डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगा, आप डायरेक्टली इनकी वेबसाइट पे आ जाओगे। तो इस पेज पे आने के बाद आपको सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है और मेक श्योर करना कि ये वाला फोन नंबर आपके आधार कार्ड के साथ लिंक होना चाहिए, क्योंकि अकॉर्डिंग टू आरबीआई आप Aadhaar card link mobile number से अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो अगर आप ऑनलाइन ओपन कर रहे हो तो। अगर आपका आधार नंबर और मोबाइल नंबर अलग अलग है तब आपको ब्रांच में जाकर अकाउंट ओपन करना पड़ेगा और भाई ब्रांच में वो जीरो बैलेंस ओपन करते नहीं है, तो इस चीज का ध्यान रखना। तो भाई मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको सिंपली कंटिन्यू कर देना ही। अब आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा और वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। ओटीपी डालने के बाद आपको दोबारा से प्रोसीड कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हो ओटीपी वेरीफाई हो चुका है।
उसके बाद आपको यहाँ पे अपना पैन कार्ड का नंबर डालना पड़ेगा। तो भाई मेक श्योर करना कि आपका पैन कार्ड का नंबर बिल्कुल यहाँ पे सही होना चाहिए। उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कंफर्म करने के बाद आपको अपना आधार वेरिफिकेशन भी करवाना पड़ेगा। तो भाई आपको अपना बारह डिजिट का आधार नंबर यहाँ पे डाल देना है और उसके बाद जो भी इनकी टर्म एंड कंडीशन है उसको एक्सेप्ट करना और गेट आधार ओटीपी पे आपको क्लिक कर देना है। अब आपके आधार कार्ड के साथ लिंक मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा और वो ओटीपी आपको यहाँ पे डाल के सबमिट कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आधार कार्ड की मदद से इसने हमारी सारी डिटेल यहाँ पे उठा ली है, लेकिन आपको कुछ डिटेल फिल करनी होगी। अगर आप पर्सनल वाले पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपका नाम पता सब चीजें बता देगा। यहाँ पे आपको सिंपली अपना मैरिटल स्टेटस चूज करना है कि आप सिंगल हो या फिर मैरिड हो, जो भी हो आप अपनी मर्जी के हिसाब से बता सकते हो। उसके बाद आपको अपना कंप्लीट ईमेल एड्रेस डालना पड़ेगा। मेक श्योर करना कि ये वर्किंग होनी चाहिए क्योंकि इस पे ओटीपी वगैरह भेजा जाएगा। उसके बाद आपको सिंपली सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद आपको अपनी फैमिली की डिटेल भी डालनी पड़ेगी। तो वही आपको अपना फादर नेम, मदर नेम, अगर वाइफ है तो डाल देना, वरना आप इसको स्किप कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आपको नॉमिनी ऐड करने का ऑप्शन आ रहा है। अब भाई देखो नॉमिनी इसलिए ऐड किया जाता है क्योंकि बाय एनी चांस अगर हमारे साथ कोई भी दुर्घटना घट जाती है तो हमारे अकाउंट के अंदर जो भी पैसा होता है ना वो डायरेक्टली हमारे नॉमिनी को ट्रांसफर कर दिया जाता है। इसलिए नॉमिनी ऐड करना बहुत जरूरी हो जाता है। तो यहाँ पे आपको येस I want पे क्लिक कर देना है। उसके बाद भाई नॉमिनी आप किसको बनाना चाहते हो वो चूज कर लेना है। फादर, मदर, वाइफ, ब्रदर, बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं, आप इनमें से कोई सा भी एक सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद आपको अपनी नॉमिनी का नाम और नॉमिनी की डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे एंटर करके सबमिट डिटेल पे क्लिक कर देना है। और उसके बाद आपको नॉमिनी का एड्रेस भी वेरीफाई करवाना पड़ेगा। तो भाई जो भी मेरा एड्रेस है ना वो आ रहा है यहाँ पे सबसे पहले, और ये बोल रहा है कि क्या आपका एड्रेस और नॉमिनी का एड्रेस दोनों सेम है। अगर सेम है तो आपको पहले पे टिक करना है, अगर सेम नहीं है तो दूसरे वाले पे टिक करके आपको नॉमिनी का कंप्लीट एड्रेस यहाँ पे सबमिट कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट वाले पेज पे ये हमारा कम्युनिकेशन एड्रेस पूछ रहे हैं। अब देखो भाई जो भी आपके आधार कार्ड के अंदर एड्रेस होता है वो होता है आपका परमानेंट एड्रेस, और जहां पे आप अभी रह रहे हो वो होता है आपका कम्युनिकेशन एड्रेस। तो ये पूछ रहा है कि क्या आपका कम्युनिकेशन एड्रेस सेम है, क्योंकि आपके कम्युनिकेशन एड्रेस पे आपका welcome kit, debit card, chequebook ये सारी चीजें भेजी जाएंगी। तो भाई अगर सेम हुआ तो आपको येस कर देना है और सेम नहीं हुआ तो नो करके आपको अपना कंप्लीट कम्युनिकेशन एड्रेस यहाँ पे एंटर कर देना है। अब इस वाले पेज पे आपको अपना ऑक्यूपेशन टाइप भी बताना पड़ेगा। तो भाई आप जो भी काम करते हो आप यहाँ पे बता सकते हो, जैसे कि आप सैलरी पर्सन हो, सेल्फ एम्प्लॉयड हो, स्टूडेंट हो, अनएम्प्लॉयड हो, मतलब जो भी हो आप यहाँ से बता सकते हो। उसके बाद आपको अपनी एनुअल इनकम यहाँ पे बतानी पड़ेगी। तो भाई हमने लेस देन 2.5 लाख सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद आपको सबमिट डिटेल पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको दोनों टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है। उसके बाद सबमिट डिटेल पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा पर्सनल डिटेल, फैमिली डिटेल, मतलब ये सारी चीजें सबमिट हो चुकी है। हम यहाँ पे सिंपल इसको कंफर्म कर देते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हो इनकी चिंदी चोरी यहाँ पे स्टार्ट हो गई है। ये मेरे को एक ऐसा अकाउंट ऑफर कर रहे हैं ना जिसके अंदर मेरे को पांच हजार रुपए मेंटेन करने पड़ रहे हैं। और इस अकाउंट का नाम भी आप देख सकते हो एयू सेविंग वैल्यू अकाउंट। हमको कौन सा ओपन करना था, एयू डिजिटल सेविंग अकाउंट। बहुत से लोग यही गलती करते हैं, उनके सामने जो अकाउंट आता है उसको कंटिन्यू पे क्लिक करके उसी को ओपन कर लेते हैं। लेकिन थोड़ा सा स्क्रॉल करोगे तो आप नीचे में देख सकते हो एक्सप्लोर अदर अकाउंट टाइप के अंदर आपको एयू बैंक के आप जितने भी अकाउंट है वो भी देखने को मिलेंगे। यहाँ पे जैसे कि एयू बैंक का प्लेटिनम अकाउंट, एयू बैंक का रॉयल अकाउंट और इसके नीचे और भी है एयू बैंक का डिजिटल सेविंग अकाउंट। अब ये देखो हमको यही वाला अकाउंट ओपन करना है और यहाँ पे आप देख भी सकते हो एवरेज मंथली बैलेंस हमारा जीरो है। अगर आप डिटेल पे क्लिक करते हो तो भाई इस अकाउंट के जो भी फीचर है वो आप देख लेना। हम यहाँ पे चूज द अकाउंट करके इसी को चूज करने वाले हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो एयू बैंक के अंदर अब मेरे को इस अकाउंट को ओपन करने के लिए पांच हजार रुपए फंडिंग करनी पड़ेगी। अब भाई देखो आप थोड़ा सा दिमाग लगाना, पहले हमको पांच हजार रुपए मेंटेन करने पड़ रहे थे, लेकिन यहाँ पे हमको पांच हजार रुपए फंडिंग करनी पड़ेगी। ये हमारी इनिशियल फंडिंग होती है। लेकिन भाई आप यहाँ पे ज्यादा टेंशन मत लेना, क्योंकि अकाउंट ओपन हो जाने के बाद सबसे पहले तो ये वाला पैसा हमारी अकाउंट के अंदर क्रेडिट होने वाला है और क्रेडिट हो जाने के बाद इंस्टेंट हम यहाँ पे विड्रॉ कर सकते हैं। तो भाई आप कहीं से भी पैसा जुगाड़ वगैरह करके यहाँ पे इनिशियल फंडिंग कर देना, क्योंकि भाई इससे बेटर अकाउंट आपको कहीं नहीं मिलेगा। तो भाई यहाँ पे आप देख सकते हो हमने पांच हजार सेलेक्ट किया। अब यहाँ पे आप देख सकते हो पेमेंट कंप्लीट करने के लिए आपको यूपीआई और नेट बैंकिंग ऑप्शन दिया जाता है। भाई हम यहाँ पे अपना यूपीआई सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद आपकी जो भी यूपीआई आईडी हो आप यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद आपको सिंपली प्रोसीड टू पे पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो इसने हमको गूगल पे की रिक्वेस्ट भेजी है, तो भाई आपको सिंपली अपने गूगल पे वगैरह पे चले जाना है। वहां पे आप देख सकते हो आपको पांच हजार रुपए की रिक्वेस्ट आई पड़ी होगी, वहां से आपको पेमेंट को प्रोसीड कर देना है। अब प्रोसीड आप जैसे ही कर देते हो ना, थोड़ा सा प्रोसेसिंग होगा और यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे अकाउंट के अंदर पांच हजार रुपए सक्सेसफुल क्रेडिट हो चुके हैं। तो भाई अब यहाँ पे आपको सिंपली इनिशिएट वीडियो केवाईसी पे क्लिक कर देना है। क्लिक आप जैसे करते हो सबसे पहले तो भाई कुछ इंस्ट्रक्शन आपको दिए जाते हैं। सबसे पहला चीज भाई आपको यहाँ पे फिजिकल पैन कार्ड रखना पड़ेगा। उसके बाद आपको एक पेपर और पेन भी रखना है ताकि आप अपना सिग्नेचर वेरीफाई करवा सको। तो भाई आपको सिंपली वीडियो केवाईसी के लिए प्रोसीड कर देना ही। अब यहाँ पे आप देख सकते हो थोड़ी सी यहाँ पे चैट सेक्शन ओपन हो चुकी है। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि क्या आप अपनी केवाईसी अभी करवाना चाहते हो या फिर आप इसको पोस्टपोन करवाना चाहते हो। तो भाई हम तो यहाँ पे इंस्टेंट केवाईसी करवाना चाहते हैं। यहाँ पे आपको simply click here to start your video KYC पे क्लिक कर देना है। तो भाई इसके बाद एयू बैंक की तरफ से एक एजेंट आपके साथ कनेक्ट हो जाएगा और वो कुछ क्वेश्चन करेगा और क्वेश्चन वही करेगा जो कि आपने यहाँ पे डिटेल अपनी फिल कर रखी होगी। और उसके बाद आपको यहाँ पे अपना पैन कार्ड दिखाना पड़ेगा अपने फ्रंट साइड से भी और बैक साइड से भी। उसके बाद एक पेपर पे आपको सिग्नेचर करके दिखाना पड़ेगा। और भाई देखो अगर आपके मन में भी कुछ क्वेश्चन उठते हैं ना तो आप इन एजेंट से पूछ सकते हो, आपको यहाँ पे सारे आंसर मिल जाएंगे। उसके बाद आपके पास भी ऐसा थैंक यू का पेज आ जाएगा। और भाई जैसी आपकी वीडियो केवाईसी यहाँ पे सक्सेसफुल कंप्लीट होती है उसके बाद आपको एक रेफरेंस नंबर भेज दिया जाएगा और उसके पांच से दस मिनट के बाद आपको अपना अकाउंट नंबर, एफसी कोड और यहाँ पे आपकी जो भी डिटेल है वो सारी आपको एसएमएस के थ्रू मिल जाएंगी। और उसके बाद आपको अब एयू बैंक की जो भी मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन है उसको इंस्टॉल करना है। तो दोस्तों ये था कंप्लीट प्रोसेस अकाउंट ओपन करने का। और भाई मान के चलते हैं अगर आपका अकाउंट किसी वजह से रिजेक्ट हो रहा है ना तो आप रिजेक्शन का रीजन भी मेरे को कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, आपको यहाँ पे सॉल्यूशन मिल जाएगा। बाकी भाई इतना था आज इस वीडियो के अंदर। मेक श्योर आप इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगले किसी वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।